गुड इवनिंग स्टूडेंट। आज एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं कॉस्ट अकाउंट में, और इस चैप्टर का नाम है हमारा process costing का न्यू चैप्टर। हमारे एग्जाम में जरूर क्वेश्चन पूछा जाता है, ये 15 मार्क्स का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है। लास्ट क्लास में हमने लास्ट चैप्टर फिनिश किया था कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में अगर किसी के डाउट है तो अगर मैं यूट्यूब पे वीडियो डालता हूं तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, उसका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा वीडियो का, और वैसे व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हो। अदरवाइज हम कॉन्ट्रैक्ट के अगर कोई डाउट होता है तो हम क्लास एक लेंगे कॉन्ट्रैक्ट के डाउट का और उसके बाद हम उसको आगे करेंगे। आज एक प्रोसेस अकाउंट करते हैं। तो सबसे पहले तो क्वेश्चन रेज होता है, सर प्रोसेस अकाउंट होता क्या है और इसके अंदर करेंगे। पहले हम इसके बारे में समझेंगे, फिर सपोज करो किसी भी जब हम फैक्ट्री के अंदर, बेसिकली प्रोसेस होता है फैक्ट्री में, तो फैक्ट्री के अंदर जब भी कोई काम करते हैं तो वहां पे कोई ना कोई मैन्युफैक्चरिंग होता है और वो प्रोसेस से निकलता है। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, मेरे पास ये मार्कर है, इस मार्कर को मैं यहाँ पे बताऊंगा कि किस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग होगा। सपोज करो मार्कर सबसे पहले बनता है, एक फैक्ट्री मेरा यहाँ पे है, एक फैक्ट्री ये है, मतलब फैक्ट्री एक ही है, उसके अंदर डिपार्टमेंट अलग-अलग है, और लास्ट वन ये है। मैं तीन बार में इसे बना देता हूं। सबसे पहले मैं प्लास्टिक खरीद के लाता हूं, यहां पे प्लास्टिक होता है, और इस वाले जगह पे मैं इंक डालता हूं, इस वाले जगह पे इंक एंड कॉटन, और इस वाले जगह पे ये रैपरिंग जो होता है, कैप वगैरह जो होता है, इस पे मैंने नेम वगैरह प्रिंट किया है। तो यहाँ पे आपका फिनिश किया जाता है, मतलब फाइनल किया जाता है यहाँ पे पैकिंग वगैरह लेके। तो यहाँ पे प्लास्टिक मान लो मैंने प्रोसेस बनाना है, मशीनरी है, और यहाँ मैंने 100 टन जो यूनिट है मेरा, या 100 केजी जो यूनिट है प्लास्टिक लगाया होगा, ठीक है। जब मैंने 100 किलो प्लास्टिक लगाया होगा तो यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग माल बनेगा। तो यहाँ पे जो भी मेरा माल बना, और यहाँ बनेगा क्या, सिर्फ ये शेप बनेगा, ये जो मेरा मार्कर है ना, इसका जो ढांचा तैयार होगा वो बनाएंगे, ठीक है। ये बनाया और 100 किलो प्लास्टिक लगाया। तो 100 किलो प्लास्टिक लगाने के बाद मेरा जो यूनिट तैयार हुआ, जो ऐसे इस तरीके का ढांचा तैयार हुआ, मान लेते हैं कि वो 50,000 मार्कर, 50,000 यूनिट बने, ठीक है ना, यूनिट। अब मुझे बताना कि अगर मैं यहाँ पे प्लास्टिक डाल रहा हूं तो क्या मेरा सारा प्लास्टिक 100% यूटिलाइज हो जाएगा या थोड़ा बहुत इधर गिर गया उधर गिर गया, थोड़ा वेस्टेज हो गया, वो तो होगा ही। और इस तरीके का काम एक बार होता है या हर बार होगा? इस तरीके का काम हमारा हर बार ही होना होता है। कोई भी काम करो थोड़ा बहुत वेस्टेज हो जाता है। तो जो इस तरीके का काम होता है उस तरीके का वेस्टेज होता है, इसको बोलते हैं हम नॉर्मल लॉस। नॉर्मल लॉस जो रेगुलर होगा, ठीक है ना, उसको बोला जाएगा नॉर्मल लॉस। अब वो थोड़ा थोड़ा प्लास्टिक होके हम क्या करेंगे, एक जगह इकट्ठा करते जाएँगे, इकट्ठा करते जाएँगे, तो बहुत सारा प्लास्टिक बन जाएगा। तो जो बहुत सारा प्लास्टिक बनेगा उसको क्या हम बेच सकते हैं या नहीं बेच सकते हैं? बिल्कुल बेचा जा सकता है। तो इसको बेचा जाएगा किस रेट पे? इसको हम, हम बेच देंगे एक कूड़े के भाव पे, कबाड़ी को बेच देंगे, और हम इसे स्क्रैप पे बेचेंगे, स्क्रैप वैल्यू पे, किलो के हिसाब से बिक जाएगा, ठीक है। एक बात और मुझे बताना, यहाँ पे एक और वेस्टेज होगा। अब एम्प्लॉय है, दो मार्कर चुरा के ले गए, पाँच मार्कर ले गए अपने बच्चे के लिए, घर पे दिखाने के लिए, गाँव में बांटने के लिए, तो हम उसे रोक तो सकते नहीं, टिफिन में आए, टिफिन में चार मार्कर लेके चले गए, होता ना ऐसा। तो मार्कर जब वो ले गया पचास हजार यूनिट, तो पचास हजार यूनिट तो बना, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसे मार्कर थे जो कि उसने गिने ही नहीं, जो कि ले गए रखे, गिन के पचास हजार रख दिए, तो उसको बोलते हैं वेट लॉस्ट। अब बताओ जो वो ले गया उठा के, क्या इसको बेचा जा सकता है? नॉट पॉसिबल है ही नहीं जी, तो बेचा कहाँ से जाएगा। तो पहले प्रोसेस में मैंने 100 किलो प्लास्टिक डाला, वहाँ से पचास हजार यूनिट बना, जिसमें मेरे दो नुकसान हो गए। एक तो कुछ मार्कर वो चुरा के ले गया जिसको तो बेचा नहीं जा सकता, एक नॉर्मल जो प्लास्टिक हमारे पास पड़ा हुआ है जो कट पिट के साइड से पीस वीस निकला उसको बेच देंगे। थर्ड, क्या हर बार 100 किलो डालूँगा तो कई बार ऐसा भी हो सकता है कि मशीन चलते चलते लाइट चली गई, मशीन चलते चलते खराब हो गया बीच में, तो वो तो मेरे 100 किलो पूरे प्लास्टिक खराब हो जाएँगे। हो सकता ही नहीं हो सकता, बिल्कुल हो सकता है ये। तो इस तरीके के लॉस जो कि एकदम से खराब हो जाए और पूरा लॉट ही खराब हो गया, 100 किलो में मार्कर ही नहीं बना पाया, या मार्कर बना तो 10-5 मार्कर बना, बाकी लाइट जाने की वजह से, तो वो भी लॉस है, उसको बोलेंगे एबनॉर्मल लॉस। एबनॉर्मल लॉस भी सोल्ड होगा, लेकिन हम इसको डिस्कस बाद में करेंगे। इसके लिए हमें रेट को फाइंड करना होगा, रेट फाइंड करना पड़ेगा हमें। कैसे फाइंड किया जाता है, इसका फॉर्मूला होता है, मैं लिख देता हूं। होता है हमारा टोटल कॉस्ट माइनस में scraps divided by total unit माइनस में नॉर्मल लॉस यूनिट जो रेट होगा, तो इसके बाद में डिस्कस अलग से करेंगे अच्छे से। तो देखो प्रोसेस वन में मैंने क्या किया बताओ, मैंने मार्कर बनाना था। मार्कर बनाने के लिए सबसे पहले तो फैक्ट्री में प्लास्टिक डाला। प्लास्टिक से हमारे 100 किलो प्लास्टिक में कुछ प्लास्टिक तो वेस्ट हो गए जिसे मैं कूड़े में बेच दूँगा, तो उसको नॉर्मल लॉस बोलेंगे, वो बिकेगा। कुछ ऐसे थे जो कि वर्कर ले गए या इधर उधर चले गए जो कि पता ही नहीं चला, तो उसे बोलते हैं वेट लॉस, वो नहीं बिकेगा। एबनॉर्मल लॉस हर बार नहीं होता, कभी-कभी होता है जो कि अचानक से पूरा लॉट ही खराब हो गया, एबनॉर्मल यहाँ से बन गया। अब जो यहाँ से बना इंक डालेंगे तो बताओ इंक जो ले गया चुरा के उस पर तो डलेगा नहीं, नॉर्मल लॉस में डलेगा नहीं, एबनॉर्मल में नहीं, तो इंक किस पे डलेगा, इस वाले पे। तो हम क्या करेंगे नॉर्मली इस प्रोसेस से जो यूनिट तैयार हुआ उस यूनिट को हम कहाँ भेज देंगे, नेक्स्ट प्रोसेस में। यानी अगर मान लो ये प्रोसेस ए है तो माल तैयार करके जो यहाँ से फिनिश गुड्स बनेगा, जो इससे माल तैयार होगा कहाँ सेंड होगा, और ये मान लेते हैं प्रोसेस बी है और लास्ट वाले को प्रोसेस सी का, तो इसका फिनिश गुड्स कहाँ ट्रांसफर करा जाएगा, प्रोसेस बी में। क्लियर। अब यहाँ पे हमने प्रोसेस बी में कितने यूनिट भेज दिए, यूनिट भेज दिए हमने पचास हजार। अब मुझे एक क्वेश्चन का जवाब देना आप, पचास हजार यूनिट अगर मैंने यहाँ भेज दिया है तो यहाँ पे क्या और मटेरियल वगैरह लगेगा? बिल्कुल लगेगा सर मटेरियल। यहाँ पे इंक लगेगा, मटेरियल में इंक लगेगा, कॉटन लगेगा, सारा मटेरियल। तो यहाँ पे भी सारे खर्चे होने ही है। देखो यहाँ पे भी सारे खर्चे थे, मटेरियल था, लेबर था, वेजेस था, ओवरहेड था, सेम यहाँ पे भी। बस फर्क क्या है, यहाँ से यूनिट बना के यहाँ भेजा, यहाँ भी material, wages, labour, overhead, electricity bill, सारे एक्सपेंसेस लगेंगे। अब मुझे जवाब देना, क्या यहाँ पे नॉर्मल लॉस होगा? सोचो, नॉर्मल लॉस हो सकता है? बिल्कुल यहाँ पे नॉर्मल लॉस हो सकता है। कॉटन है, रुई है, किसी में कॉटन में डाल रहा हूं तो मटेरियल है, तो कॉटन डालते डालते सही से डला नहीं, इधर उधर चला गया, खराब हो गया भाई। इंक डाल रहा था अंदर, बातों बातों में सारा इंक इधर चला गया, तो हो गया ना नॉर्मल लॉस। इंक तो इसके अंदर डालना है मुझे पूरा। बात कर रहा था, चाय पी रहा था, एम्प्लॉय आपस में बातें कर रहे थे, इंक डालना था यहाँ पे हमें बॉटल से, लेकिन यहाँ डाल दिया तो नीचे गिर गया, तो वो नुकसान कौन सा है, नॉर्मल लॉस। और कई बार क्या होता है, कॉटन वगैरह खराब हो गया तो कॉटन, मेरे को इसके अंदर कॉटन होता है, अगर आपने देखा हो तो कॉटन, कॉटन को डालते हैं तो उसके ऊपर हम इंक डालते हैं, तो कॉटन डाल रहे थे या कॉटन डिस्ट्रॉइड हो गया किसी वजह से, तो वो कॉटन मैंने साइड में रख दिया, तो यहाँ पे भी नॉर्मल लॉस होगा। और कॉटन वगैरह हो गया या कुछ और भी पॉइंट्स हो सकता है तो वो भी हमारा स्क्रैप पे सोल्ड होगा।
और जरूरी नहीं है अगर हाथ से डाल रहे हैं तो ये हमारा खराब नहीं होगा, लेकिन मशीनरी से होगा तो आपने देखा होगा कई बार मशीनरी ऐसे होता है और ऊपर से इंक डाल रहा है, ये घूम रहा है घूम रहा है, तो कई बार मशीनरी के सामने ना बैठा, मशीनरी ने पूरा दबा दिया तो ये पूरा हमारा जो, पूरा हमारा जो ये ढांचा है, जो स्ट्रक्चर है, ये यही पूरा दब जाएगा, तो ये भी खराब हो जाएगा। तो नॉर्मल लॉस हर जगह होना है। अगर मैंने पचास हजार यूनिट डाला है तो पचास नहीं बनेंगे, यहां से कुछ कम ही बनेंगे। और यहां पे क्या एबनॉर्मल लॉस होगा? बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा एबनॉर्मल लॉस? कई बार सारा यूनिट ही हमारा खराब हो गया, डिस्ट्रॉयड हो गया, आग लग गया, कुछ भी हो सकता है यहाँ पे। यहां से यूनिट पचास हजार भी बन सकते हैं, कम भी ज्यादा भी। मैंने माना यहां से यूनिट बने कितने, पैंतालीस हजार। यहां पे सिर्फ प्लास्टिक था और यहां पे मार्कर बनके, ये लो मार्कर बना दिया, यहां पे मार्कर बनके क्या हो गया हमारा तैयार, पचास हजार यूनिट बन गए। तो यहां पे क्या क्या खर्चा हुआ, मटेरियल भी हुआ, वेजेस भी हुआ, नॉर्मल लॉस भी हुआ, ठीक है। अब ये पचास हजार पैंतालीस हजार यूनिट को बना के करे क्या सर? इस पैंतालीस हजार यूनिट को बना के एक ही काम करना होगा, इस पे रैपरिंग वगैरह लगाओ, नाम वाम लिखो और बेचो मार्केट में, पैकिंग वैकिंग। तो ये यूनिट ट्रांसफर कहाँ हो जाएगा? नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहां पे यूनिट आएगा, तो ये कहां जाएगा भाई? ये जाएगा प्रोसेस, बताओ, सी में जाएगा, सी में जाएगा। यहाँ पे रैपर वगैरह कर रहे हैं तो ये रैपर वगैरह यहाँ भी वेस्टेज होगा, तो यहाँ पे भी नॉर्मल लॉस होगा हमारा। चार भी प्रोसेस हो सकते हैं, दो में भी खत्म हो सकता है, डिपेंड ऑन कितने हम स्टेजेस पे ले जाते हैं। नॉर्मल लॉस भी रहेगा यहाँ। अब यहाँ पे जो माल बनेगा वो कहीं और आगे तो जाएगा नहीं, मैंने बोला यहीं फाइनल होगा, तो यहाँ पे जो निकलेगा हमारा वो होगा फिनिश गुड्स, फिनिश गुड्स जो तैयार होगा। मान लो मैंने डाला कितना पैंतालीस और फिनिश गुड्स तैयार हुआ हमारा चालीस, जो बेचेंगे। और यहाँ पे एबनॉर्मल लॉस भी हो सकता है। अब एबनॉर्मल लॉस में ये भी हो सकता है तो माल आ रहा था, चोरी हो गया सारा का सारा। तो बेसिकली हमें प्रोसेस ए की अपनी एक अकाउंटिंग करनी पड़ेगी, उससे जो आंसर आएगा उसको ट्रांसफर कर देंगे प्रोसेस बी में, उसका एक अपना एक अकाउंटिंग करेंगे, और एक प्रोसेस सी का जहां फाइनल होगा। तो हमारा ये तीन प्रोसेस बनाना पड़ेगा। उसके साथ साथ जो पूरे क्वेश्चन आएंगे उसमें हम एबनॉर्मल नॉर्मल लॉसेस को भी बनाएंगे। तो process A, process B, process C, तीन अकाउंट हमारे बेसिकली मैं बना के दिखाऊंगा अभी फॉर्मेट में। तो अब समझ में आया प्रोसेस का मतलब क्या है। किसी भी प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए जिस जिस डिपार्टमेंट में काम किया जाता है उस डिपार्टमेंट का हर किसी का अपना अपना एक कॉस्ट होता है। वही कॉस्ट निकाल के कि इस डिपार्टमेंट में पचास हजार यूनिट बनने का कितना खर्चा आया, इस डिपार्टमेंट में पचास पैंतालीस हजार यूनिट बनने में कितना खर्चा आया और इसमें चालीस बनने में कितना खर्चा आया, हर किसी की अलग अलग कॉस्टिंग करेंगे।
तो एक बार आप इसमें फॉर्मूला वगैरह जो आपको नोट करना है नोट करिए। इसके बाद मैं इसका फॉर्मेट डिस्कस करूंगा किस तरीके से होगा। आज हम फॉर्मेट अच्छे से सीखेंगे, नेक्स्ट क्लास से हम इस पे क्वेश्चन को स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। फटाफट से आप एक बार नोट करिए। नोट कर लिया आपने। अब देखते हैं हम नेक्स्ट फॉर्मेट क्या है इसका। देखो प्रोसेस ए बी सी जैसा मैंने एग्जांपल लिया था, तो यहां पर्टिकुलर, यहां यूनिट, यूनिट कुछ भी हो सकता है, केजेस, मेजरमेंट जो भी रहे, particular, unit and amount, same particular, और इसमें यूनिट आएगा, कितने यूनिट डाला, पर्टिकुलर, यूनिट और अमाउंट, पर्टिकुलर, यूनिट और अमाउंट, पर्टिकुलर, यूनिट, अमाउंट, ठीक है, डेबिट क्रेडिट जो भी रहता है। सबसे पहले देखो खर्चे इस साइड में और जो लॉस, नॉर्मल लॉस, जो मटेरियल इस साइड में आएगा और, और निकलने का इस साइड है, कम होने का रीजन। सबसे पहले हमने कोई मटेरियल डाला होगा इसमें, इनपुट या मटेरियल कह लो, जैसे 100 किलो डाल, हजार, आ, हमने वहां पे केजी में डाला था, मान लेते हैं यहाँ पे जो भी यूनिट है वो लिखेंगे और कितने रुपए का पड़ा वो लिखेंगे। उसके बाद और क्या खर्च होगा सोचो, वेजेस लगेगा बिल्कुल, उसका तो कोई यूनिट नहीं होगा, और ओवरहेड, ठीक है, ओवरहेड। इसके बाद और भी जो भी खर्चे होंगे सारे यहां लिख देंगे, मेनली तीन ही एक्सपेंस हो। अगर नॉर्मल लॉस हुआ तो बाय साइड में लिखेंगे नॉर्मल लॉस, कितने यूनिट हुआ और कितने रुपए का। बेसिकली नॉर्मल लॉस का हमेशा आपको परसेंटेज देगा वो, जैसे मैंने यहाँ पे 10,000 यूनिट डाला, बोला 2% नॉर्मल लॉस, तो 10,000 का 2% जो होगा यहाँ पे लिख देंगे, जैसे कि हमारा 200 आ गया, तो सेम हमें परसेंटेज देगा, वो परसेंटेज टोटल पे अप्लाई करके लिखेंगे। अगर कोई एबनॉर्मल लॉस है तो इधर ही आएगा, ए बी एल लिख देता हूं मैं इसको, ठीक है ना। इसके ऊपर हम अलग से भी डिस्कशन करेंगे। अगर कोई वेट लॉस है वेट लॉस, तो उसका यूनिट तो आएगा लेकिन वो बिक नहीं पाएगा, रुपीस में ब्लैंक रहेगा। क्लियर? चलिए यहाँ से अब क्या निकलेगा, जो भी यूनिट निकलेगा उस यूनिट को बताओ हम कहाँ ले जाएँगे, बेच दें या अगले प्रोसेस में यूज होने के लिए जाएगा? बिल्कुल अगले प्रोसेस में जाएगा। तो मैं यहाँ पे बाय जो भी निकलेगा लिखेंगे प्रोसेस किसमें, बी में, कुछ यूनिट होगा और यहाँ आ जाएगा, और ये आ जाएगा हमारा यहाँ टू, कहाँ से आएगा, प्रोसेस ए, जो ये वाला यूनिट था सेम यहाँ आएगा और उसका कॉस्टिंग भी ऊपर से आ जाएगा। अब इस प्रोसेस में अपना मटेरियल होगा, मटेरियल लिखेंगे टू मटेरियल, जितने आपने रुपए का लगाया यूनिट लगाया लिख दोगे, टू वेजेस, वेजेस के बाद टू ओवरहेड, और इस प्रोसेस में नॉर्मल लॉस हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। नॉर्मल लॉस किसका होगा वो भी परसेंटेज डालेगा, तो इसी के यूनिट का परसेंटेज निकालेंगे। क्या वेट लॉस हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, हर किसी में नहीं होगा, एक आध क्वेश्चन में होगा। वेट लॉस ये ब्लैंक रहेगा। क्या एबनॉर्मल लॉस हो सकता है? बिल्कुल, एबीएल, और कितने यूनिट यहाँ आएगा। अब यहाँ से फाइनल निकलेगा जो जाएगा प्रोसेस किसमें जाएगा, सी में। अगर आपको फॉर्मेट समझ में आ गया और कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो कुछ नहीं रहता इस चैप्टर में। अब यहाँ पे प्रोसेस सी बनाया मैंने, यहाँ पे मैं पी प्रोसेस सी कौन सा आएगा, प्रोसेस, प्रोसेस सी में आएगा हमारे पास, कहाँ से, प्रोसेस बी से। यहाँ से जो यूनिट फिनिश आया प्रोसेस बी से यूनिट, इसका भी अपना मटेरियल होगा, इसका अपना वेजेस होगा, इसका अपना ओवरहेड होगा, OH लिख रहा हूं इसको मैं। क्या यहां नॉर्मल लॉस होगा? बिल्कुल यहां नॉर्मल लॉस होगा। जरूरी नहीं कि हंड्रेड परसेंट हो, हो, हो सकता है। यहां वेट लॉस भी हो सकता है, नहीं लिख रहा, यहां एबनॉर्मल लॉस लिख देता हूं। वेट लॉस हो सकता है, होगा तो लिख देंगे। अब मैंने बोला नहीं है जी तो नहीं लिखना आपने। और यहाँ से जो भी यूनिट तैयार होगा वो कहीं प्रोसेस में जाएगा, नहीं जाएगा, इसको लिखेंगे फिनिश गुड्स, फिनिश स्टॉक।
ये लो जी हमारा फाइनल आंसर आ गया प्रोसेस का, हमें यही निकालना होता है। ये बैलेंसिंग फिगर निकल जाएगा आपका, ठीक है। तो अभी हमने प्रोसेस ए, बी और सी तीनों समझा के कैसे कैसे होगा नॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस। अब हमने क्या करा, तीनों का फॉर्मेट कर लिया। तो अब एक बार फटाफट से आप फॉर्मेट नोट करिए। इसके बाद फॉर्मेट के बाद फिर हम आगे एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन देख लेते हैं इस पे, नॉर्मली छोटा सा एक क्वेश्चन लेके फिर हम अगले क्लास में आगे टू भी कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। नोट करिए, अब आप नोट कर लिया आपने। चलिए हम एक क्वेश्चन करेंगे, आपके बुक का 8.5 है। क्वेश्चन में क्या कहता है, इलस्ट्रेशन है आपके बुक का 8.5, ओल्ड बुक है। क्वेश्चन कहता है the product of manufacturing concern process through process A and B. दो प्रोसेस से जाएगा, ए प्रोसेस और बी। मैंने पहले ही फॉर्मेट बना लिया है। कहता है फिनिश स्टॉक, तो उसके बाद फिनिश होगा। The ascertain in each process normally 5% total weight loss and 10% scrap of A and B. कहता है दोनों प्रोसेस में एक वेट लॉस होगा 10%, 5% और 10% स्क्रैप होगा, ठीक है। और जो स्क्रैप बिक जाएगा, वेट तो बिक नहीं सकता। कहता है स्क्रैप ए का बिकेगा अस्सी रुपए के हिसाब से और बी का बिकेगा दो सौ रुपए के हिसाब से। और ऑल्टरनेटिवली आपको यहाँ पे कोई इंफॉर्मेशन नहीं गिवन, सारे कुछ क्वेश्चंस के और इंफॉर्मेशन है। कहता है मटेरियल आपको गिवन है दस हजार। तो चलिए हम इस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं, आपको समझना है। सबसे पहले कहता है <coughs> आपका टन गिवन है, मटेरियल जो गिवन है कितने टन है आपका, प्रोसेस ए में दस एक हजार टन गिवन है, और ये जो एक हजार टन है उसकी कीमत यहाँ पे है 125, तो यानी आपका मटेरियल में गया एक लाख पच्चीस हजार प्रोसेस ए में। समझ में आया बात आपको? एक हजार टन था और नीचे देखो ऊपर टन गिवन है और नीचे रेट गिवन है। इसके बाद बोलता है यहाँ पे वेजेस लगा अठारह हजार का और मैन्युफैक्चरिंग छह हजार का। तो मैंने बोला सारे खर्चे यहाँ वेजेस अठारह हजार, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस कितने का है छह हजार का। सिंपल पुट करना है बस आपने। उसके बाद कहता है prepare process account on no work in progress opening closing, ठीक है। अब बात करते हैं प्रोसेस वन की। इसका कहता है कि भाई नॉर्मल लॉस जो रहेगा वो रहेगा फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट हजार का कितना होगा आपका बताओ, हजार का आपका होगा फिफ्टी, और जो वेट लॉस होगा वो होगा टेन परसेंट, तो by weight loss, weight loss सौ, ये तो नहीं बिकने वाला, लेकिन ये बिकेगा अस्सी रुपए के हिसाब से, तो पचास इंटू में अस्सी चार हजार रुपए का बिक गया, ठीक है ना। पचास इंटू में अस्सी, चार हजार रुपए का बिक गया ये। प्रोसेस ए का कंप्लीट। प्रोसेस बी में बोलता है फिर से जो यहां से यूनिट तैयार होगा वो यहां पे आएगा, मैंने यहां पहले लिख दिया है, फाइनल निकलेगा। प्रोसेस बी में कहता है कि भाई फिर से यहां पे लगा मटेरियल सत्तर टू मटेरियल, मटेरियल कहता है सत्तर टन दो सौ रुपए का, ये महंगा है थोड़ा, चौदह हजार। और क्या लगा यहाँ पे, वेजेस भी है, वेजेस कितने का है जी, बारह हजार का। वेजेस के बाद यहाँ मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस बताओ कितने का है हमारा, छह हजार। क्लियर है यहाँ पे, मैंने सारा इंफॉर्मेशन यहाँ पुट कर दिया। अभी इसको जब कंप्लीट करूंगा तो यहाँ आऊंगा मैं। यहाँ का भी नॉर्मल लॉस बाद में लेंगे, पहले हमें टोटल इनपुट तो पता चले, नॉर्मल लॉस, और यहाँ पे भी क्या है, वेट लॉस। और जो यहां से आंसर निकलेगा वो होगा finish goods stock. Clear question? Question में कहता है दो प्रोसेस है और दोनों प्रोसेस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन था, वो मैंने यहाँ पे क्या करा, सारा पुट कर दिया। कोई डाउट यहां तक? अब बस रह गया हमारा टोटलिंग का प्रोसेस। टोटलिंग करके हम इसका आंसर फाइनल निकाल देते हैं। तो पहले वाले प्रोसेस का देखते हैं क्या आएगा। एक लाख पच्चीस हजार, अठारह हजार और छह हजार, वन फोर्टी नाइन। मेरे ओल्ड बुक में क्वेश्चन है, न्यू बुक में शायद डिजिट भी चेंज हो गया हो, एक बार मैनेज कर लेना। कितने यूनिट बच जाएंगे जो प्रोसेस बी में जाएगा। देखो हजार यूनिट थे, हजार में से डेढ़ सौ खराब ही हो गए तो आठ सौ पचास ही बचे ना। हजार माइनस में चार हजार तो एक लाख पैंतालीस हजार का, जो कि पहुंच जाएगा यहाँ पे आठ सौ पचास यूनिट। समझ में आया, यहां से आठ सौ पचास और ये आ गया एक लाख पैंतालीस हजार का। अब टोटल यूनिट कितने हो गए यहाँ पे, आठ सौ पचास प्लस में सत्तर, आठ सौ पचास प्लस में सत्तर, नौ सौ बीस। अब नौ सौ बीस का नॉर्मल लॉस फाइव परसेंट है तो ये आएगा आपका छियालीस, और ये टेन परसेंट है तो ये आएगा नाइन्टी टू। छियालीस रुपए वाला जो प्रोसेस टू का है वो कितने का बिका, क्वेश्चन में देखो मेंशन है, उसे बेचा जाएगा दो सौ रुपए के हिसाब से, तो इंटू दो सौ, ये तो बिक नहीं सकता, तो ये नाइन्टी टू हंड्रेड, ठीक है। अब नाइन ट्वेंटी हमारे पास यूनिट था जिसमें से ये खराब हो गया, छियालीस यूनिट और नाइन्टी टू यूनिट, तो मेरे फिनिश जो बनेगा सेवन एटी टू।
चलिए अब प्लस कर लेते हैं, 145 प्लस 14,000 प्लस 12,000 प्लस 6,000, टोटल खर्चा 177, 177 माइनस में 9200, ये 167 800, ये हमारा आंसर आ गया 167 800। तो आपके जो बुक में सॉल्यूशन है वो प्रोसेस बी का थोड़ा सा गलत गिवन है आंसर, तो आप इसको नोट करिए। प्रोसेस ए और प्रोसेस बी हमने क्या करा, तैयार कर लिया। नोट करिए, इससे आगे हम नेक्स्ट क्लास में और भी एडवांस क्वेश्चन करेंगे।